हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग? I hope आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। मैं हूं गोपाल, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Uttrakhand Himalaya blog में। गाइस, रोज़ की भांति इस वीडियो में भी हम आपको नई नई जानकारी दे रहे हैं और आज जो हम जानकारी आपको दे रहे हैं वो सबसे पहले मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये मेरे पीछे तुंगले का पेड़ है। ये विशेषकर हमारे गढ़वाल के जो क्षेत्र है वहाँ पर ये बहुतायत में उगता है और इसका उपयोग एक तो जो पशु होते थे हमारे और वहाँ पर उनके नीचे बिछाने के काम आता था और इसका जो विशेष उपयोग किया जाता था वो दातुन के लिए किया जाता था। तो पहले सुबह उठ के लोग इस तुंगले का दातुन करते थे, जिसकी वजह से लोगों के दांत उस समय काफ़ी मजबूत होते थे। तो पहले हम इसकी टहनी इस तरह से तोड़ देते हैं और ये देख सकते हैं आप तुंगले का पेड़, ये चौड़ी चौड़ी पत्तियाँ होती हैं और इसका जो डंठल होता है वो ब्राउन कलर का होता है, ये देख सकते हैं आप। और जब इसमें फल लगते हैं तो बारीक बारीक फल होते हैं, जंगली फल होते हैं, उनको भी खाया जाता है, खट्टा मीठा होता है। और इसको इस तरह से दांतों में रख के अच्छी तरह से चबा के फिर इसको ब्रशनुमा बना देते हैं और फिर इससे इस तरह से ब्रश करते हैं। इससे दांतों में विशेष प्रकार की चमक रहती है और दांत कभी ख़राब नहीं होते हैं, दांत में किसी भी तरह के रोग नहीं लगते हैं और दांत काफ़ी मजबूत होते हैं। तो मैं तिमले का पेड़ आपको नज़दीक से फिर दिखा देता हूँ, आप बने रहिए। देख सकते हैं ये तुंगला का पेड़ है, बिल्कुल यहाँ पे उगा हुआ है। ये देख सकते हैं बिल्कुल नज़दीक से इसकी चौड़ी चौड़ी पत्ती होती हैं। इस तरह से काफ़ी बड़ा पेड़ होता है और ऐसी ही ये हमारे खेतों के आसपास उग जाता है। तो साथियों, आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और कल फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए सादर प्रणाम।